हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम हिंदी का संपूर्ण हल देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये पेपर है और यहाँ पे इस पेपर का संपूर्ण हल देखेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कॉपी है, आपको पूरा यहाँ पे आपको हल कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। आपको इससे यह भी पता चल जाएगा कि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में हिंदी की कॉपी कैसे लिखना है और साथ में आपको सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाले हैं सभी क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको कक्षा 10 के हिंदी का पेपर का संपूर्ण हल कराने वाले हैं, ठीक है। ये आप आप यहाँ देख सकते हैं कि पेपर का संपूर्ण हल देखेंगे। और इस वीडियो को जितने भी कमज़ोर छात्र हैं पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, जितने भी छात्र हैं जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, सोच रहे हैं कि हिंदी में कैसे पास होंगे, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में कॉपी कैसे लिखना है और कैसे बोर्ड के एग्ज़ाम में आप पास हो सकते हैं, ठीक है। तब यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं। और यही पेपर आपको 22 फरवरी को भी देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आप वीडियो एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए पेपर का जो सेट है डीजे है, डीजे है। यहाँ पे देखिए पेपर को हल करने के लिए जो समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और पूर्णांक रहेगा टोटल 70 नंबर का रहेगा। इसके सामान्य निर्देश जो दिए जाते हैं, देखिए पहला निर्देश क्या है आपका, 15 मिनट जो होता है प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए आपको समय मिलेगा। प्रश्न पत्र जो है दो खंडों में विभाजित है, खंड और खंड ब में विभाजित है। खंड अ जो है इसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है। ओ एम आर सीट पर जब भी आप हल करेंगे प्रश्न सोच समझ के हल कीजिएगा। यदि आप एक बार ओ एम आर सीट को भर देते हैं तो आप उसको किसी प्रकार का काट पीट उस पर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा क्या है कि जितने भी खंड ब होगा, खंड ब में आपको दीर्घोत्तरी प्रश्न दिए रहते हैं। चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। देखिए आपके सामने खंड अ प्रश्न स्टार्ट होता है। देखिए यहाँ पे है आपका बहुविकल्पी प्रश्न, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न आपका है कि रस मीमांसा के लेखक हैं। अब देखिए रस मीमांसा के लेखक कौन है, यहाँ पे आप सभी को पता है कि रस मीमांसा के जो लेखक है रामचंद्र शुक्ल जी हैं। कौन है? तो रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए इसको कैसे याद रखेंगे, देखिए यहाँ पे र है ना, तो र से आप र यहाँ पे आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं कि र से रस मीमांसा और र से रामचंद्र शुक्ल। तो इसको ट्रिक से भी आप याद रख सकते हैं इस प्रश्न को, ठीक है। चलिए आपके सामने देखिए अगला नंबर का जो है दूसरा नंबर का यहाँ पूछ रहा है कि तितली कृति विधा, यानी कि आपको तितली के बारे में पूछ रहा है कि तितली है क्या, कहानी है, जीवनी है, या इसके अलावा अगले ऑप्शन को देखते हैं। अगला ऑप्शन आपका है कि उपन्यास है या नाटक है। ठीक है, तो देखिए तितली जो है एक उपन्यास है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए तीसरा नंबर का, तीसरा नंबर का क्या है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लेखक हैं। देखिए एक नंबर का प्रश्न है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किसके लेखक हैं, तो ऑप्शन आप देख लीजिए, गांधी जी की देन, हिंदी साहित्य के इतिहास के, इंद्रजाल के, या हिंदी साहित्य विमर्श के। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा जो लिखा गया है क्या है, गांधी जी की देन है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का, यहाँ पे चौथा नंबर का है साहित्य और कला रचना है, तो आप इसमें ऑप्शन देखिए कौन सा होगा, साहित्य और कला किसके द्वारा लिखा गया है बताना है आपको। देखिए जो साहित्य और कला है ये जो लिखा गया है भगवत शरण उपाध्याय जी के द्वारा लिखा गया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पांचवा नंबर का, शुक्लोत्तर युग के लेखक हैं, यानी शुक्लोत्तर युग के लेखक कौन है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपके सामने है। इसमें देखिए शुक्लोत्तर युग के जो लेखक माने जाते हैं वो चतुरसेन शास्त्री हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, शुक्लोत्तर युग के लेखक चतुरसेन शास्त्री हैं। अगला सवाल देखिए आप, यहाँ पे बताना है कि रीतिकालीन कवि कौन है। यहाँ पे ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए केदार भट्ट जी हैं, जायसी हैं, पद्माकर है या कृष्णा दास हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका पूछ रहा है कि रीतिकालीन कवि कौन है, तो पद्माकर जी हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले ऑप्शन को देखते हैं। देखिए आपके सामने सातवां नंबर का सवाल क्या है, छत्रसाल दशक के रचयिता है, यानी छत्रदाल छत्रसाल दशक है, इसके रचयिता कौन है। देखिए तो इस प्रश्न का आप सही जवाब बताइए, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। छत्रसाल दशक के जो रचयिता हैं भूषण जी हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, सभी प्रश्न आपको कराने वाले हैं ना। देखिए आठवां नंबर का, तार सप्तक के संपादक, आपको तार सप्तक के संपादक बताना है कि कौन है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हैं, या नरेंद्र शर्मा हैं, भवानी प्रसाद मिश्र है या केशव हैं। तो तार सप्तक के संपादक कौन है, तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन है, यानी अज्ञेय जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नौ नंबर का, सुमित्रानंद पंत की रचना है, यानी सुमित्रानंद पंत की रचना कौन से, ज्ञानदीप है, युगवाणी है, प्रेमवाटिका है, छड़दा है। देखिए यहाँ पे क्या है कि सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखा गया जो है कौन सा है, तो युगवाणी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर देखिए आपका दस ना दस नंबर का सवाल जो है, स्मृति की रेखाएं साहित्य की विधा है, यानी स्मृति की जो रेखाएं इसकी साहित्य की विधा क्या है। देखिए ये आपका क्या है, एक प्रकार का संस्मरण है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ग्यारह नंबर का सवाल कि करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, करुण का स्थायी भाव शोक होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का, पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है। तो पीपर पात सरिस मंडोला, ठीक है, यहाँ इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा कि उपमा अलंकार है। पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है, तो उपमा अलंकार है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तेरह नंबर का क्या है आपका कि सुनी केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे बिसरे करुणा ऐन चितई जानकी लखन तनु, उपर्युक्त में छंद बताना है कि छंद कौन सा है। रोला है, सोरठा है, सवैया है, कुंडलियाँ है। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या है कि सुनी केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे बिसरे करुणा ऐन चितई जानकी लखन तनु, इसमें जो छंद है आपका सोरठा है। क्या है, सोरठा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए आपका चौदह नंबर का क्या है कि अनुचर शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है। उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्द होता है इसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है। तो अनुचर में क्या है आपका, देखिए अनुचर में अनु जुड़ा है, अनु प्लस चर हो जाएगा। देखिए इस तरह होगा ना, अनु प्लस चर हो जाएगा। इसमें क्या जुड़ा है, अनु जुड़ा है, तो यहाँ पे उपसर्ग क्या होगा आपका, इसमें उपसर्ग जो होगा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, अनु होगा। अनुचर शब्द में उपसर्ग क्या है आपका, अनु है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला नंबर का प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर का प्रत्यय के प्रकार है, तो प्रत्यय के कितने प्रकार है, प्रत्यय के दो प्रकार है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए वेद पुराण में समास है, आपको वेद पुराण में समास बताना है। देखिए इसका सबसे अच्छा ट्रिक क्या होता है कि जब यहाँ पे हलंत रहता है, जैसे माता पिता हुआ, लाभ हानि हुआ, यदि इस प्रकार से आपको मिले तो वहाँ पे हमेशा द्वंद्व समास होता है। कौन सा होता है, द्वंद्व समास होता है। तो चलिए ऑप्शन देखिए द्वंद्व कहाँ पे दिया, तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। अगला देखिए सवाल क्या है सत्रह नंबर का कि प्रमोद शब्द का तत्सम रूप होगा। तत्सम का मतलब होता है कि शुद्ध रूप आपको बताना है। तो प्रमोद का तत्सम रूप जो होता है क्या होता है, देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के ऑप्शन आंसर दीजिएगा। प्रमोद का क्या होता है, प्रमोद होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रमोद को कैसे लिखें, प्रमोद लिखा जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, इत्यादि में संधि है। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार के जब सवाल आपके सामने जब भी आए, यहाँ पे जैसे आधा त मिल गया, आधा व मिले, ठीक है, आधा र मिले, तो इस प्रकार से जब भी आधा मिलता है यहाँ पे आपका हमेशा क्या कौन सा संधि रहता है, यण संधि होता है। कौन सा संधि? यण संधि होता है। जैसे ही बताएं, जैसे आधा त आधा व आधा र मिले तो वहाँ पे यण संधि होता है, इसको आप ध्यान दीजिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ गया होगा ना, इसको पहचानने का बहुत अच्छा ट्रिक होता है संधि का, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 19 नंबर का फलेन शब्द का वचन एवं विभक्ति बताना है कि फलेन शब्द का वचन क्या है और विभक्ति इसमें कौन सा है, ठीक है। तो देखिए इसमें आपका जो सही जवाब होगा कि एक वचन है इसमें और तृतीय विभक्ति है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा फलेन में, ठीक है। अगला है कि अपठम धातु का वचन बताना है और पुरुष बताना है कि इसमें वचन कौन सा है और पुरुष कौन सा है। देखिए अपठम जो आता है इसमें जो आपका वचन होता है एक वचन होता है और ये उत्तम पुरुष के अंतर्गत आता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब, ठीक है। आपका 20 नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न रहता है। इसके अलावा जो 50 नंबर शेष बचता है इसका वर्णनात्मक प्रश्न रहता है जो आपके सामने है। इसका पूरा डिटेल में आपको आंसर बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है, वर्णनात्मक प्रश्न है। पहला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न के उत्तर देना है। यहाँ पे देखिए प्रश्न कितने नंबर का, छः नंबर का है। तीन प्रश्न पूछा जा रहा है तो प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का है, ठीक है। अब चलिए इन तीनों प्रश्नों को देख लेते हैं कि तीनों प्रश्न आपका है क्या, ठीक है। जब यहाँ पे देखेंगे आप, देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न पूछ रहा है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम आपको बताना है कि इस पाठ का नाम क्या है और लेखक का नाम क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहले इस यहाँ पे जो दिया है इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दो मित्र एक ही प्रकार के कार्य करते हों या एक रुचि के हों। इसी प्रकार प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक नहीं है। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्यों में बराबर प्रीति और मित्रता रहती है, रही है। राम धीर और शांत प्रकृति के थे, यहाँ पे देखिए राम धीर, ठीक है। लक्ष्मण उग्र और उद्धत प्रकृति के थे, पर दोनों भाइयों के अत्यंत प्रगाढ़ स्नेह था, उदार था तथा उच्चाशय कर्ण और लोभी दुर्योधन के स्वभाव में कुछ विशेष समानता न थी, पर उन दोनों की मित्रता खूब निभी, ठीक है। देखिए इसका क्या करना रहता है आपको, देखिए पूरा आंसर आपको बताते हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर आप उत्तर पुस्तिका पे कैसे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे आपको पूरा लिखें। पहले नंबर तक खंड ब है, तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, पूरा आप अच्छे से हैंड राइटिंग में खंड ब लिखिएगा। फिर वर्णनात्मक प्रश्न है तो वर्णनात्मक प्रश्न हो गया, और प्रश्न नंबर पहला है तो यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या वन, ठीक है। यहाँ पे तो देखिए आपका यहाँ पे बता देते हैं, यहाँ पे आपसे संदर्भ नहीं पूछा है, लेकिन आपको संदर्भ भी साथ में बता देते हैं। यदि संदर्भ पूछ लेगा तो आप क्या बताएंगे। देखिए संदर्भ यदि आपको पेपर में पूछता है तो किस प्रकार से लिखेंगे, संदर्भ लिखिएगा। देखिए जिस प्रकार से लिखें इसी तरह यदि बोर्ड के एग्जाम में लिख देते हैं तो एग्जामिनर एक नंबर भी नहीं काटेगा। इसलिए कि जब आप आंसर लिखते हैं तो इस पर किसी प्रकार काट पीट नहीं होना चाहिए और बहुत सुंदर राइटिंग में लिखा होना चाहिए। देखिए यहाँ पे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, यानी पाठ का नाम मित्रता है। इसके लेखक जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। इस तरह आपको संदर्भ लिखना रहता है, यदि संदर्भ पूछता है तो, लेकिन यहाँ संदर्भ नहीं पूछा है तो यहाँ पाठ का नाम आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, मित्रता लिखेंगे। और ये आप कैसे लिखेंगे, जब इस वाक्य को पढ़ेंगे तो देखिए यहीं पे मित्रता लिखा है तो पाठ का नाम आप लिख देंगे आंसर में कि पाठ का नाम मित्रता है। इसके अलावा लेखक क्या है, तो लेखक जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। क्या है, आचार्य चार रामचंद्र शुक्ल। कौन है, शुक्ल है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। बस आपको बस इतना लिखना था, लेकिन आपको यहाँ पे पूरा बता दिए हैं, जिससे आपको संदर्भ पूछता है तो आप संदर्भ इस तरह लिख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है। दूसरा प्रश्न है, यदि आप जैसे बताएं इस तरह लिखते हैं तो दो नंबर इस पर आपको मिलने वाला है। दूसरा प्रश्न देखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या का मतलब क्या होता है कि देखिए जो यहाँ पे ये अंडरलाइन इस तरह किया है, जहाँ तक किया, देखिए यहाँ तक किया है, तो इसका क्या करना है कि अपने शब्दों में इसका व्याख्या करना है। अब देखिए इसका व्याख्या कैसे करेंगे, यहाँ पे आप हेडिंग लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या, यहाँ पे भी पाई खींच लेंगे, स्केल से खींच लीजिएगा। यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे लाइन लिखा है इसका मतलब क्या है, लेखक का कहना है कि मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दोनों मित्रों का कार्य अथवा पसंद नापसंद एक समान है, साथ ही दोनों मित्रों का स्वभाव एवं व्यवहार भी भिन्न हो सकता है। तो इस तरह आप व्याख्या करना है, ठीक है। अपने शब्दों में बस इसको लिखना रहता है ना, जो यहाँ पे दिया है यहाँ से लेके यहाँ तक अंडरलाइन जो किया है इसको अपने शब्दों में लिखना रहता है, ठीक है। तो जैसे लिखें उस तरह आप बोर्ड के एग्जाम में लिख दीजिएगा। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है, तीसरा नंबर का, कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का क्या कहना है, यानी कि यहाँ पे जो यहाँ गद्यांश दिया है इस गद्यांश का मतलब क्या है, यानी कि इसमें लेखक क्या कहना चाहता है। तो देखिए इसका कैसे लिखेंगे आप, यहाँ पे तीन डालिएगा, लिखिएगा प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का कहना है कि लेखक कहना चाहता है कि मित्रता के लिए दोनों मित्रों का स्वभाव समान होना आवश्यक नहीं है, दो भिन्न स्वभाव वाले व्यक्तियों में भी मित्रता अच्छी तरह निभती है, ठीक है। तो इस तरह अपने शब्दों में जो यहाँ पे वाक्य लिखा है ना फ्रेंड्स, यहाँ पे जो वाक्य लिखा है इसी को अपने शब्दों में बस लिख देना रहता है। और हिंदी का पेपर बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, यदि जैसे बताएं इस तरह लिखते हैं तो आपको टोटल दो नंबर इस पर मिलेगा, दो नंबर इस पर, टोटल आपको छः नंबर मिल जाता है। अब देखिए इसके अलावा आपको अथवा में भी दिया रहता है। अब ये अथवा वाला भी क्या करना है, इसी तरह आपको क्या करना रहता है, संदर्भ लिखना है या पाठ का नाम, रेखांकित अंश की व्याख्या, इस तरह करना रहता है। चलिए प्रश्नों को बता देते हैं आपको, ठीक है।
देखिए इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछता है कि प्रस्तुत गद्यांश में पाठ का नाम और लेखक का नाम पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या, अजंता की कला का बाहर के देशों पर क्या प्रभाव पड़ा। तो आपको दो सवाल देता है, पहला सवाल था और दूसरा में अथवा में देता है, तो दोनों में से कोई एक ही करना रहता है। तो आपको पहला सवाल हम बता चुके हैं, तो अथवा आपको क्या करना रहेगा, छोड़ देना रहेगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को बता दें। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या और क्या कह रहा है, दूसरा नंबर का ध्यान दीजिए। दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको यहाँ तीन प्रश्न पूछ रहा है, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का, टोटल कितने नंबर का रहेगा, छह नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कही समुझाए सौ दे बुझती सांच न हासी, को है जनक कौन है जननी कौन नारी को दासी, कैसे बरन भेष है कैसो की ही रस में अभिलाषी, पावेगी पुण्य किया अपनो जौरे करेगो गासी, सुनत मौन है रहियो बावरी सुर सबे मति नासी। देखिए इस वाक्य को जब पढ़ेंगे तो यहाँ से आप ये सुर को पढ़ के या पहचान सकते हैं कि ये सूरदास द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा द्वारा लिखा गया है, सूरदास के द्वारा लिखा गया है। अब देखिए इसमें आपसे क्या पूछ रहा है, पहला उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए कह रहा है। अब देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, इसका आंसर देखिए आपको लिखना कैसे है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए ये आपका जो पहला नंबर का प्रश्न था यहाँ पे कंप्लीट होता है, तो आप स्केल से ऐसे खींच दीजिएगा और दो तीन लाइन आप छोड़ दीजिएगा जैसे एग्जामिनर को। और इस तरह यदि आप करते हैं तो आपको पूरा फुल मार्क मिलता है ना फ्रेंड्स। तो आप जैसे बता रहे हैं कॉपी जैसे लिखे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रश्नोत्तर संख्या डालिएगा दो, यहाँ पे लिखिएगा पहला प्रश्न, यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। अब देखिए संदर्भ कैसे लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश महाकवि सूरदास जी द्वारा रचित सूरसागर महाकाव्य से हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी, ठीक है, हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित पद शीर्षक से उद्धृत किया गया है, ठीक है। तो कवि कौन है, सूर, अरे, सूरदास जी हैं और पाठ का नाम क्या है, सूरसागर से लिया गया है। तो इस प्रकार से आपको संदर्भ लिखना रहता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यदि जैसे बताएं इस तरह लिखते हैं तो दो नंबर मिलेगा। अगला देखिए रेखांकित अंश की क्या करना है, आपको व्याख्या करना है। रेखांकित अंश का मतलब हुआ कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो रेखांकित किया गया है इसका क्या बताना है आपको, आंसर, मतलब कि आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना है। देखिए कैसे व्याख्या करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे लिखा है रेखांकित अंश की व्याख्या, यानी कि देखिए इस वाले जो वाक्य है इसमें का आ, मतलब कि इसकी व्याख्या कैसे करेंगे कि गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि ये निर्गुण ब्राह्मण किस देश के निवासी हैं और उनके पिता व माता, ठीक है, उनके पिता और माता, पिता और माता कौन है, कौन स्त्री है, कौन उसकी दासी है, उसका रंग रूप कैसा है, उसकी वेशभूषा कैसी है, ठीक है, तथा वह किस रस की इच्छा रखने वाला है, ठीक है। इन प्रश्नों का उत्तर देने के लिए गोपियां उद्धव पर जोर देती है। तो इस प्रकार से आपको व्याख्या करना है। देखिए व्याख्या करना सबसे आसान होता है, बस यहाँ पे जो लिखा है या मधुकर कहीं समुझाए सा सौहे दे बुस्ती बुस्ती सांस नहासी कहे जनक, जनक माने पिता, जननी माने माता, ठीक है, नारी माने स्त्री, दासी माने दास, इस तरह करके आप लिख सकते हैं सभी को, ठीक है। अब देखिए आप जैसे बताए इस तरह लिखते हैं तो इस पर दो नंबर मिलता है। अगला प्रश्न, निर्गुण ब्राह्मण के वर्णन में क्या कठिनाई व्यक्त की गई है, ठीक है। देखिए इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पे लिखे हैं, सभी प्रश्नों को कराने वाले हैं, बस आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तीसरा है कि प्रस्तुत पद्यांश में सूरदास जी ने गोपियों के माध्यम से निर्गुण ब्राह्मण की उपासना का खंडन तथा सगुण कृष्ण की भक्ति का मंडन किया है। इस प्रकार से शब्दों में आपको लिखना रहता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे भी देखिए आपको अथवा में सवाल रहता है, चाहे ऊपर वाला कीजिएगा चाहे नीचे, जो प्रश्न आपको आ रहा है कर सकते हैं। तो चलिए आपको एक व्याख्या बता दिए तो दूसरे के करने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर का सवाल ध्यान से देखिए, कह रहा है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश का संदर्भ, देखिए यहाँ पे संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। अब देखिए टोटल कितने नंबर का, पाँच नंबर। यदि संदर्भ लिखते हैं तो उस पर दो नंबर मिलता है और इसके हिंदी में अनुवाद करते हैं तो टोटल पाँच नंबर और तीन नंबर मिलता है। इस प्रकार टोटल पाँच नंबर का प्रश्न है। देखिए ये वाराणसी नामक चैप्टर से लिया गया है कि वाराणसी सुविख्यात प्राचीन नगर, मतलब वाराणसी प्राचीन नगर है, मतलब कि प्रसिद्ध प्राचीन नगर है। इयं विमल सी गया गंगया कूले स्थित अस्य घट्टानां वलय आकृति पंक्ति धवलयाम चंद्रिकायाम बहुरास्ते अगणित पर्यटक सुहृद्भ्यः देशभ्यः नित्यम् अत्र आयन्ति अस्य घटनाच शोभां विलोक्य इयं बहु प्रसन्ति। इस पूरे वाक्य को पढ़ना रहता है। पढ़ने के बाद देखिए इसका व्याख्या कैसे करेंगे, हिंदी संदर्भ कैसे लिखते हैं आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या तीन है तो प्रश्नोत्तर संख्या तीन बनाएंगे। फिर एक लाइन छोड़ के जो यहाँ पे दिया है वाराणसी सुविख्यात एक आध शब्द स्टार्टिंग का लिखेंगे और लास्ट का ये एक आध शब्द लिख देंगे। और देखिए तो वाराणसी सुविख्यात डॉट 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 कर लेंगे, प्रसन्ति कर लेंगे। देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक के संस्कृत खंड, ठीक है, यहाँ पे देखिए संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। इस तरह आप यदि इसका संदर्भ लिखते हैं तो टोटल दो नंबर इसमें मिलता है। अब देखिए इसका हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए हिंदी में अनुवाद, वाराणसी बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगर है, इस तरह करेंगे। यह स्वच्छ जल तरंगों वाली गंगा के किनारे पर स्थित है। इसके घाटों की गोलाकार पंक्ति सफ़ेद चांदनी में बहुत शोभित होती है। असंख्य यात्री दूर दूर देशों से यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। इस प्रकार यदि आप व्याख्या करते हो, इसमें काट पीट ज़्यादा नहीं करते तो आपको पूरा इस पर तीन नंबर। इस प्रकार ये पूरे प्रश्न पर क्या ये प्रश्नोत्तर संख्या जो तीन है इस पर टोटल पाँच नंबर आपको तुरंत मिल जाता है, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे भी अथवा में रहता है, चाहे आप इस प्रश्न का व्याख्या कीजिएगा चाहे इस प्रश्न का कर लीजिएगा, दोनों में से एक ही करना रहता है। अब चलिए आपके सामने अगला प्रश्न है चौथा नंबर का, देखिए इसको कैसे हल करेंगे। दिए गए संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, ये भी आपका टोटल पाँच नंबर का रहता है। देखिए यहाँ पे एक सवाल ये दिया है, एक अथवा में करके दिया है। तो चलिए एक आपको अथवा में करके बता देते हैं कि अथवा ला आप यदि व्याख्या करते हैं तो आप अथवा ला प्रश्नोत्तर संख्या कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न का आंसर आप कैसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पे आप क्या डालेंगे, हेडिंग प्रश्नोत्तर संख्या चार, और यहाँ पे लिख लेंगे कोष्टक बना के अथवा। नहीं, जब अथवा कीजिएगा तो इस तरह कोष्टक बना के अथवा बगल में लिख लीजिएगा और एक आध दो लाइन लिख के जो स्टार्टिंग अथवा वाला कर रहे हैं तो यहाँ से ये लिख लीजिएगा एक शब्द और लास्ट वाला ये शब्द लिख लीजिएगा और इसे डॉट डॉट देखिए इस तरह लिख के डॉट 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 करके ये लिख लीजिएगा, ठीक है। लिखने के बाद देखिए इसका संदर्भ हेडिंग डालिएगा एक लाइन छोड़ के, लिखिएगा प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी, यानी ये किस पाठ से लिया गया है, जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया, इस प्रकार से लिखते हैं। और जिस पाठ का नाम लिखिएगा उसको थोड़ा सा काला पेन से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। अब इसका हिंदी में अनुवाद देखिए कैसे करेंगे। इस तरह हेडिंग डालिएगा हिंदी में अनुवाद और यहाँ पे लिखिएगा धान्यों में उत्तम क्या है, इस तरह लिखिएगा, और धनों में उत्तम क्या है, लाभों में उत्तम क्या है और सुखों में उत्तम क्या है। इस प्रकार से बस शब्दों में आपको लिखना रहता है। जैसे देखिए यहाँ पे दिया है कि धान धान्यों में उत्तम क्या है, धनाम मतलब है धन में उत्तम क्या है। यहाँ से पूछ रहा है कि लाभ मतलब लाभ में उत्तम क्या है और सुखा मतलब सुख में उत्तम क्या है। इस तरह आपको सिर्फ व्याख्या करना रहता है, ठीक है। तो ऐसे आपको व्याख्या करना रहेगा। अब देखिए आपका अगला प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो पांचवा नंबर का, ये टोटल तीन नंबर का प्रश्न रहता है। कर अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर आपको देना रहता है। देखिए यहाँ पे क दिया है, यहाँ पे आपके अनेक प्रकार के प्रश्न पूछते हैं, लेकिन जब खंड काव्य जिस जिला में जो खंड काव्य पढ़ाया जाता है वो खंड काव्य आपको हल करना रहता है। देखिए जितने भी गाजीपुर के छात्र हैं उन सभी छात्रों को बताते हैं कि कौन सा खंड काव्य आपको करना रहता है। तो चलिए देखते हैं। देखिए पहले क है, अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए इन प्रश्नों को देख लीजिए, जितने भी जिले के छात्र होंगे जो पेपर देख रहे होंगे इसका आप देख सकते हैं कि कौन सा आपको करना है। जो जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है उसी को आपको सिर्फ हल करना रहता है, ठीक है। अब देखिए जितने भी छात्र हैं, देखिए यहाँ पे जो गाजीपुर के छात्र हैं उनको मुक्ति दूत हल करना रहता है। तो मुक्ति दूत में नायक का चरित्र चित्र लिखना रहता है। ये दो प्रश्न पूछे, इसमें से केवल एक ही प्रश्न आपको हल करना रहेगा। इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके पीछे जितने भी प्रश्न दिखाए हैं वो सभी प्रश्न आपको छोड़ देना रहता है, ठीक है। जिस जिला में जो खंडकाव्य पढ़ाया जाता है सिर्फ वही हल करना रहता है, ठीक है। और इन दोनों में से सिर्फ एक को ही हल करना है आपको। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है छठा नंबर का।
कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी किसी रचना का नाम उल्लेख भी करना है। जीवन परिचय लिखते समय उनकी रचना भी लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए, जयशंकर प्रसाद का है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का है, भगवती शरण उपाध्याय का है। इन तीनों में से किसी एक का ही आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना रहता है और सभी को छोड़ देना रहता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए इसमें से किसी एक का जीवन परिचय आप लिख दीजिएगा, आप सभी को याद होगा। देखिए अगला प्रश्न क्या रहता है आपका कि निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए, उनकी प्रमुख रचना का नाम उल्लेख करना रहता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, तुलसीदास, महादेवी वर्मा, रामनरेश त्रिपाठी, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय और उनकी रचना लिखना रहता है। तो ये सभी प्रश्न आपको तो याद हो गया होगा अब तक, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न क्या है, सातवां नंबर का, कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किए हुए कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। जो इस प्रश्न पत्र में यदि जो श्लोक नहीं आया उसी श्लोक को आपको लिखना रहता है और टोटल दो नंबर का रहता है। देखिए आप श्लोक लिखेंगे कैसे, ठीक है। देखिए ये आपके सामने प्रश्न है। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या सात लिखिएगा। यहाँ पर लिखिएगा कोई भी श्लोक जो आपको याद हो। यहाँ पे जो सिंपल श्लोक था आपके लिए लिख दिए हैं, आप चाहे इस श्लोक को लिख सकते हैं या जो आपको याद होगा वो लिख सकते हैं। देखिए क्या है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित दुर्भाग भवेत्। बस इतना भी लिख देंगे तो आपको दो नंबर पूरा मिल जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से श्लोक आपको लिखना रहता है और साफ सुथरा बस लिखिएगा, ठीक है। आपके सामने देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में आपको देना रहता है। यहाँ पे चार प्रश्न पूछता है, इन चारों प्रश्नों में से किसी दो का ही आंसर आपको लिखना रहता है। अब देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या आठ, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको दो लिखना रहता है, लेकिन हम आप सभी के लिए चारों प्रश्नों का आंसर यहाँ पे लिखे हैं। पहला प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, स्वे श्वेत केतु कस्य पुत्र अस्ति, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे श्वेत केतु अरुणे पुत्र आसीत, ये पहले का आंसर इस तरह आपको लिखना है। दूसरा देखिए, विश्वस्य स्रष्टा कह, यहाँ पे क्या लिखेंगे, विश्वस्य स्रष्टा ईश्वर, मतलब कि विश्व में श्रेष्ठ कौन है, तो ईश्वर है। यहाँ पे पूछा है कि विश्व में श्रेष्ठ कौन है, तो विश्व में श्रेष्ठ जो है ईश्वर है। यहाँ पे क्या लिख देंगे, ईश्वर लिख देंगे इस प्रकार से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आतुरस्य मित्रम कह भवति, यहाँ पे आंसर क्या देंगे आप कि विषक आतुरस्य मित्रम भवति, इस प्रकार से आंसर दे दिए, मतलब चारों का आंसर दिए हैं, बस दो का ही आंसर देना रहता है। अगला देखिए, चंद्रशेखर शेखर स्वपितो नाम किम अकथयत, तो देखिए यहाँ पे आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, चंद्रशेखर स्वपितु नाम स्वतंत्रता इति अकथयत, यानी कि चंद्रशेखर का नाम क्या क्या स्वतंत्रता, ठीक है, रखा गया था। तो इस प्रकार से इसका क्या करेंगे, आंसर दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको टोटल दो प्रश्न करना रहता है, चार नंबर मिलता है, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का। यहाँ पे चारों का आंसर आपको बता दिए। अब देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है आपके सामने, देखिए कौन सा है, देखिए 9 नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध आपको लिखना रहेगा, टोटल 9 नंबर का रहेगा। देखिए यहाँ पे आपसे 5 देता है और इस पांचों में से किसी एक पर ही निबंध लिखना रहता है। देखिए क्या दिया, स्वच्छ भारत अभियान, इस पे आ रहा था, इस पे लिख सकते हैं निबंध। विज्ञान वरदान एवं अभिशाप पे लिख सकते हैं। पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और समाधान पर लिख सकते हैं। जनसंख्या वृद्धि और समस्या के समाधान पर, विद्यार्थी जीवन में खेल का महत्व, इस पर। देखिए इस पे आप सभी को जीवन परिचय लिखने का तरीका बताते हैं और एक पर जीवन परिचय आपको, जैसे यहाँ पर जनसंख्या वृद्धि और समस्या और समाधान पर आप कैसे निबंध लिखेंगे, आपको जिस तरीका से बता रहे हैं इस तरीका से यदि आप निबंध लिख देते हैं तो एग्जामिनर आपको एकदम खुश होके 9 नंबर का प्रश्न रहेगा, टोटल 9 नंबर आपको देने वाला है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए जनसंख्या वृद्धि पर आप कैसे लिखेंगे। जनसंख्या वृद्धि या समस्या कुछ भी जनसंख्या से संबंधित पूछता है तो जैसे लिखें इसी तरह लिखिएगा। और देखिए एकदम पहले देखिए जब भी आप निबंध लिखिए या कोई भी पेपर प्रश्न का उत्तर दीजिए एकदम क्लीन दीजिएगा, साफ सुथरा, काट पीट प्रयास मत कीजिएगा। देखिए यहाँ पे हेडिंग बनाएंगे जनसंख्या वृद्धि और यहाँ से स्केल से आप खींच लीजिएगा लाइन और एक लाइन छोड़ के पहले इसका रूपरेखा बनाएंगे। रूपरेखा मतलब कौन कौन से हेडिंग पे आपको लिखना है। रूपरेखा जैसे भूमिका हुआ, प्राचीन स्थिति हो गया, वर्तमान स्थिति हो गया, देश के लिए ये बोझ है, परिवार के लिए कैसे बोझ है, निवारण है या उपसंहार, ये जनसंख्या वृद्धि और समस्या के बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे हेडिंग डालें जनसंख्या वृद्धि, लेकिन जो यहाँ पे आपसे कहेगा वही हेडिंग डाल के और जो बताएं वही लिख दीजिएगा, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि और समस्या और समाधान आप हेडिंग यहाँ पे बना लीजिएगा। जैसे यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि है। अब देखिए भूमिका में क्या लिखेंगे इसकी, पहले भूमिका है कि देश की बढ़ती हुई जनसंख्या एवं भयावह समस्या है। भारत ही नहीं बल्कि पूरा विश्व ही इस समस्या से जूझ रहा है। देश के विकास में ये बहुत बड़ा बाधक है, अतः सरकार ने इसके समाधान के लिए परिवार नियोजन का आह्वान किया है। पहला हेडिंग जो रहेगा इसके भूमिका के बारे में लिख लीजिएगा। दूसरा हेडिंग प्राचीन स्थिति है तो प्राचीन स्थिति हेडिंग डालिएगा। अब प्राचीन स्थिति में देखिए क्या है आपका कि प्राचीन समय में जनसंख्या बहुत कम थी। समाज की समृद्धि, सुरक्षा और सभ्यता के विकास के लिए जनसंख्या वृद्धि अति आवश्यक थी, यानी प्राचीन समय में ऐसे लोगों का मान्यता था, ठीक है। अब चलिए अगले हेडिंग को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला क्या है, तीसरा नंबर का देखिए, पहला तीसरा हेडिंग डालेंगे वर्तमान में स्थिति क्या है जनसंख्या का। वर्तमान समय में जनसंख्या में वृद्धि बहुत तीव्र गति से हुआ, यह देश के विकास के में बहुत बड़ा बाधक है। वर्तमान समय में भारत की जनसंख्या 1 अरब से ज़्यादा हो चुकी है, ठीक है, इस तरह लिखेंगे। अगला देखिए, अब ये देश के लिए बोझ कैसे है, हेडिंग डालेंगे देश के लिए बोझ, चौथा हेडिंग। देखिए निबंध लिखे, लिखते समय जितना हेडिंग आप डालेंगे उतने अच्छा आपके लिए रहेगा और एग्जामिनर आपको क्या करेगा, हेडिंग देख के ही नंबर देता है सबसे ज़्यादा कि कितने हेडिंग डालें उसी पर नंबर आपको दे देता है। ठीक है, तो निबंध लिखते समय अधिक से अधिक हेडिंग डालने का प्रयास कीजिएगा। अगला देखिए, देश की जनसंख्या उसकी शक्ति का आधार होता है, परंतु अनियंत्रित रूप से बढ़ते जाना निश्चय ही देश के लिए बोझ होता है। ऐसी दशा में जनसंख्या एक अभिशाप कही जाती है। ठीक है, भारत इस सम, इस समय जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पर है। अब अगला हेडिंग बनाएंगे, परिवार के लिए बोझ। किसी भी परिवार में जनसंख्या की वृद्धि उसके लिए एक बोझ के समान होता है। जनसंख्या में वृद्धि के कारण प्रत्येक सदस्य को समान रूप से रहने, खाने, पहनने और स्वस्थ रहने, पढ़ाई आदि का अवसर नहीं मिल पाता है। ठीक है, अब अगला देखिए क्या हेडिंग बनाएंगे आप, इसका निवारण कैसे करेंगे। देखिए, जनसंख्या की वृद्धि को कैसे रोका जा सके, इसके लिए सरकार द्वारा अनेक कदम उठाए गए हैं। जनसंख्या नियंत्रण करने के लिए सरकार द्वारा परिवार नियोजन कार्यक्रम चलाया गया है। इसके अलावा ये भी लिख सकते हैं आप कि जनसंख्या को नियंत्रण करने के लिए अधिक से अधिक लोगों को शिक्षित किया जाए। ठीक है, अगला है इसका उपसंहार। देखिए क्या लिखेंगे उपसंहार में कि कठिनाई यह है कि यह उपभोगवाद में विश्वास रखने वाला युग है। भारत में विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। देश में कुछ धार्मिक पुरुष हिंदुओं की जनसंख्या घटने के डर से परिवार नियोजन का विरोध करते हैं। ठीक है, ईसाई तथा इस्लाम धर्म भी अपने अपने धार्मिक दृष्टिकोण से इसका विरोध करते हैं। अतः जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने में ही देश की भलाई है। तो इस प्रकार से यदि आप जैसे सभी पेपर बताएं, जैसे लिखे हैं, इस प्रकार से यदि आप बोर्ड के एग्जाम में लिख देते हैं तो एग्जामिनर एकदम खुश होकर एक नंबर भी नहीं काटेगा, पूरे मार्क देगा, जितने प्रश्नों का नंबर रहेगा आपको पूरा पूरा नंबर देगा। ठीक है, तो जैसे आपको बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में कॉपी भी लिखिएगा और प्रश्नों को इसी प्रकार जैसे आप बताएं तो उसी तरह लिखिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।